आज सत्रह जून, आज निर्जला एकादशी है और आज का जो दिन है वो बहुत ही ज़्यादा खास होता है, बहुत ही शुभ होता है। हमें एकादशी वाले दिन चावल नहीं ग्रहण करना चाहिए। शास्त्रों में चावल खाना वर्जित है। और आप लक्ष्मी प्राप्ति के लिए एक बहुत ही विशेष उपाय कर सकते हैं। आप एक लोटे में जल लेंगे और उसमें गंगा जल डालेंगे और उसमें आप उसके बाद आप वो जो पानी है उसमें हल्दी मिलाएंगे और आंवले के वृक्ष में आप डालेंगे। इससे आपके घर में लक्ष्मी का वास हो जाएगा। और आज का जो दिन है वो श्री हरि नारायण का दिन है। आज के दिन हमें नारायण की पूजा करनी ही चाहिए, भूलना नहीं चाहिए। और जो हमारे यहाँ शंख होता है उसमें चावल ज़रूर भरना चाहिए। लेकिन आज के दिन श्री हरि नारायण का पूजा बहुत ही विशेष माना जाता है। शास्त्रों में लिखा गया है कि आज के दिन श्री हरि नारायण का पूजा करने से हमें मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। तो हमें आज के दिन पूजा ज़रूर करना चाहिए। और आप भगवान नारायण का कोई भी मंत्र जाप एक सौ आठ बार कर सकते हैं, चाहे आप कृष्ण कृष्ण करिए या आप हरि हरि करिए।